भारत माता की यूपी की राजपाल श्रीमती आनंदी बेन पटेल यहां के लोग प्रिय और उर्जावान मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आदित्यनाज जी उपमुख्यमंत्री श्री केशो प्रसाद मौर्य जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सर्योगी स्री संजीव बालियान जी विके सी जी मंत्री स्री दिनेश खटिक जी उपेंदर त्रिवादी जी श्री कपिल्डेव अगरवाल जी संसंत में मेरे साथी सिमान सत्पाव सी जी राजिन रागरवाल जी विजय सी जी तोमर श्रीमती कांता कर्णप जी विधायक बाई स्वमेंदर तोमर जी संगीत सोम जी जी तेंदर सत्वाल जी सत्य प्रकाश अगरवाल जी मेरे जिला परिशन रद्यक्ष गौरव चोधरी जी मुझफर नगर जिला परिशन रद्यक्ष बिरपाल जी अंडे सभी जन प्रतिनीदी गण और मेरे मुझफर नगर दूर दूर से आए मेरे प्यारे भाई और बेहनों आप सभी को दो हजार बाईस की बहुत बहुत शुपकामनाएं साल की शुरुवात में मेरा ठाना अपने आप में मेरे लिए बहुत एहम है बारत के इतिहास में मेरट का स्थान सिर्फ एक शहर का नहीं है बलकि मेरट हमारी संस्कृति हमारे सामर्थ का भी महत्वपुन केंद्र है रामायन और महाभारत काल से लेकर जैन तिर्फंकरों और पंज प्यारों में से एक भाई भाई जर्मसी तक मेरट ने देश की आस्था को उर्जावान किया है सिंदू गाटी की सब्वता से लेकर देश के पहले स्वतंत्रता संग्राम तक इस छेत्र ने दुनिया को दिखाया है कि भारत का सामर्थ क्या होता है अठारा सो सत्तामन में बाबा ओगजनार मंदीर और बही से आजादी की जो ललकार उठी कि दिल्ली कुछ का आवान हुआ उसने गुलामी की अंधेरी सुरंग में देश को नई रोशनी दिखा दी क्रांती की इसी प्रेणा से आगे पढ़ते हुए हम आजाद हुए और आज गर्व से अपनी आजादी का अम्रित महोस्चों मना रहे हैं मेरा सवभाग्य है कि यहां आने से पहले मुझे बाबा ओगजनार मंदीर जाने का आवसर मिला मैं अमर जवान जोती भी गया स्वतंत्रता संग्राम संग्राले में उस अनुभूती को मैसूस किया जो देश की आजादी के लिए कुछ कर्द गुजरनावालों की दिलों में एक लालाई थी भाई और मैंनो मेरट और आजपास के इस छेत्र ने स्वतंत्र भारत को भी नई दिशा देने में महत्वपून योगदान दिया है राष्ट रक्षा के लिए सीमा पर बलिदान हो या फिर खेल के मैदान में राष्ट के लिए सम्मान राष्ट भक्ति की अलत को इस छेत्र ने सदा सर्वदा प्रजवलित रखा है नूर्पूर मड़या ने चौदरीक चरण सीजी के रूप में देश को एक बिजेनरी नेत्रुत्व भी दिया मैं इस प्रेणा स्थली का बंदन करता हूँ मेरट और छेत्र के लोगों का अभिनंदन करता हूँ भाई और भेनो मेरट देश की एक और महान संतान मेजर द्यान चंजी की भी कर्म स्थली रहा है कुछ महिने पहले केंदर सरकार ने देश के सबसे बड़े खेल पुरसकार का नाम दद्दा के नाम पर कर दिया आज मेरट की स्पोर्ट उनिवर्सिटी मेजर द्यान चंजी को समर्पित की जा रही है और जब इस युनिवर्सिटी का नाम मेजर द्यान चंजी से जुड़ जाता है तो उनका पराक्रम तो प्रेणा देता ही है लेकिन उनके नाम में भी एक संदेश है उनके नाम में जो सब्द है ध्यान बिना ध्यान के इंद्रित किये बिना फोकस एक्टिविटी किये कभी भी सफलता नहीं मिलती है और इसलिए जिस उनिवर्सिटी का नाम ध्यान चंज से जुड़ा हुआ हो वहाँ पूरे ध्यान से काम करने वाले नवजवान देश का नाम रोशन करेंगे ये मुझे पक्का विश्वास है मैं उत्तर प्रदेश के नवजवानों को यूपी की पहली स्पॉर्ट उनिवर्सिटी के लिए बहुत-बहुत बधाय देता हूँ 700 करोड रुपीय की लागत से बनने वाली ये आधुनिक उनिवर्सिटी दुनिया की स्रेश्ट स्पॉर्स उनिवर्सिटी में से एक होगी यहां युवाओं को खेलों से जुड़ी अंतर राष्टियत सुविधाएं भी तो मिलेगी यह एक करियर के लिए करियर के रूप में स्पोर्ट को अपनाने के लिए जरूरी स्कील्स का निर्मान करेगी यहां से हर साल एक हजार से अधीक बेटे बेटियां बहतरीन खिलाडी बन कर निकलेगे यानि क्रांती विरों की नगरी खेल विरों की नगरी के रुप में अपनी पहचान को और ससक्त करेगी साथ यों पहले की सरकारों से यूपी में जब पहलों की सरकारे थी तब यूपी में अपरादी अपना खेल खेलते थे माफिया अपना खेल खेलते थे पहले यहां अवैद कबजे के टुर्नामेंट होते थे बेटियों पर फप्तियां कसने वाले खुले आम गुमते थे हमारे मेरट और आसपास के खेत्रों के लोग कभी भूल नहीं सकते कि लोगों के घर जला दिये जाते थे और पहले की सरकार अपने खेल में लगी रहती थी पहले की सरकारों के खेल का ही नतीजा था कि लोग अपना पुस्तेनी घर छोड़ कर पलायन के लिए मजबूर हो गए थे अब योगी जी की सरकार पहले क्या का खेल खेले जाते थे अब योगी जी की सरकार ऐसे अपरादियों के साथ जेल जेल खेल रही है पांच साल पहले इसी मेरट की बेटियां साम होने के बाद अपने घर से निकलने से डरती थी आज मेरट की बेटियां पूरे देश का नाम रोशन कर रही है यहां मेरट के सोती गंज बाजार में साथियों ये सो सी गंज बाजार में गाड़ियों के साथ होने वाले खेल का भी अब दा एंड हो रहा है अब यूपी में असली खेल को बढ़ावा मिल रहा है यूपी के युवाओं को खेल की दुनिया में छा जाने का मोका मिल रहा है साथियों हमारे यहां कहा जाता है महाजनों येन गताहा सपंसाहा अर्थात जिस पत पर महान जन महान विभूतियां चले वही हमारा पत है लेकिन अब हिंदुस्तान बदल चुका है अब हम 21 सदी में है और इसी 20 सदी के नए भारत में सबसे बड़ा दाईत्वा हमारे युवाओं के पास ही है और इसलिए अम मंत्र बदल गया है 21 सदी कागतों मंत्र है युवाओं जनो युवाओं जनो येन गता सपन था जिस मार्ग पर युवाओं चल दे वही मार्ग देश का मार्ग है जीधर युवाओं के कदम बढ़ जाए मंजिल अपने आप चरन चुमने लग जाती है युवाओं नए भारत का करनधार भी है युवाओं नए भारत का विस्तार भी है युवाओं नए भारत का नियंता भी है और युवा नए भारत का नेत्रुत्व करता भी है हमारे आज के युवाओं के पास प्राचिन्ता की विरासद भी है आदुनिक्ता का बोध भी है और इसलिए जिदर युवा चलेगा उदर भारत भी चलेगा और जिदर भारत चलेगा जिदर भारत चलेगा उदर ही अब दुनिया चलने वाली है आज हम लेखे तो साइंस से लेकर साहित तक स्टार्ट अप से लेकर स्पोर्ट तक हर तरब भारत के युवा ही चाहे हुए है बाई और भेनों खेल की दुनिया में खेल की दुनिया में आने वाले हमारी वा पहले भी सामर्थवान थे उनकी मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं थी हमारे देश में खेल संस्कृती भी बहुत समर्द रही है हमारे गावों में हर उस्चव हर त्योहार में खेल एक एहम हिस्सा रहता है मेरट में होने वाले दंगल और उसमें जो गी के पीपे और लड्डूओं की जीत का पुरसकार मिलता है उस्वाद के लिए किसका मन मादान में उतरने के लिए ना हो लेकिन ये भी सही है कि पहले की सरकार की नीतियों की वज़े से खेल और खिलाडियों को उनकी तरफ देखने का नजरिया बदल बहुत अलग रहा पहले शहरों में जब कोई हुआ अपनी एक पहचान अगर वो अपनी पहचान एक खिलाडी के रुप में बताता था अगर वो कहता था अगर मैं खिलाडी हूँ, मैं फलाना खेल खेलता हूँ, मैं उस खेल में आगे बढ़ा हूँ तो सामने वाले क्या पूस्ते थे मालू है, सामने वाले पूस्ते थे अरे बेटे, खेलते हो, ये तो ठीक है, लेकिन काम क्या करते हो याने खेल की कोई जती नहीं मानी जाती थी गाउं में यदि कोई खुद को खिलाड़ी बताता तो लोग कहते थे चलो फोज या पुलिस में नौकरी के लिए खेल रहा होगा यानी खेलों के प्रती सोच और समझ का दाइरा बहुत सीमित हो गया था पहले की सरकारों ने युवाओं के इस सामर्थ को महत्व नहीं दिया ये सरकारों का दाइत्व था कि समाझ में खेल के प्रती जो सोच है उसे खेल को उस सोच को बजल करके खेल को बाहर निकालना बहुत जरूरी है लेकिन हुआ उल्टा जादा तर खेलों के प्रती देश में बेरुखी बढ़ती गई परणाम ये हुआ कि जिस होकी में गुलामी के कालखंड में भी मेजर द्यान चंजी जैसी प्रती भावों ने देश को गवरव दिलाया उसमें भी मेडल के लिए हमें दसकों का इंतजार करना पड़ा दुनिया की होकी प्राश्रूतिक मैदान से एस्ट्रो तरसी तरफ बढ़ गई लेकिन हम वही के वही रह गए जब तक हम जागे तब तक बहुत देर हो चुकी थी उपर से ट्रेनिंग से लेकर टीम सेलेक्शन तक हर सर पर बाई बती जावाद बिरादरी का खेल ब्रस्ताचार का खेल लगातार हर कजम पर भेजबार और पार दर्शीता का तो नामों निशान नही साथियों होकी तो एक उदारन है यह हर खेल की कहानी थी बदलती टेकनलोजी बदलती डिमांड बदलती स्किल्स के लिए देश में पहले की सरकारे बहतरीन इकोसिस्टिम तैयारी नहीं कर पाई साथियों देश के युवाओं का जो असिम टैलेंट था वो सरकारी बेरुखी के कारण बंदिसों में जकड़ा हुआ था 2014 के बाद उसे जकड़ने से बाहर निकालने के लिए उस जकड़ने से बाहर निकालने के लिए हमने हर स्तर पर रिफॉर्म किये खिलाडियों के सामर्थ को बढ़ाने के लिए हमारी सरकार ने अपने खिलाडियों को चार सस्त्र दिये हैं खिलाडियों को चाहिए संसादन, खिलाडियों को चाहिए ट्रेनिंग की आदूनिक सुविदा, खिलाडियों को चाहिए अंतर रास्ते एक्सपोजर, खिलाडियों को चाहिए, चयन में पादर सिता, हमारी सरकार ने बीते बर्षों में भारत के खिलाडियों को ये चार सस्त्र जरूर मिले, इसे सर्वोच्च प्रास्विक्ता दी है, हमने स्पॉर्ट को युवाओं की फिटने और युवाओं के रोजगार, स्वरोजगार, उनकी केरियर से जोड़ा है, तारगेट ऑलिम्पिक पोडियम स्कीम, एनि टॉप्स, ऐसा ही एक प्रयास रहा है, आज सरकार देश के सिर्च खेलाडियों को, उनके खाने, पीने, फिटने से लेकर, ट्रेनिंग तक, लाखों करोरों रुपियों की मदद दे रही है, खेलो इंडिया अभियान के माध्यम से, आज बहुत कम उम्मर में ही, देश के कौने कौने में, टैलन्ट की पहचान की जा रही है, ऐसे खेलाडियों को, इंटरनेशनल लेवल का एथलिट बनाने के लिए, उनकी हर संबव मदद की जा रही है, इनी प्रयासों की वज़े से, आज जब भारत का खेलाड़ी, अंतर राष्टे मैदान पर उतरता है, तो फिर उसका प्रजर्शन, दुनिया भी सराती है, देखती है, पिछले साल, हमने ऑलिम्पिक में देखा, हमने पेरा ऑलिम्पिक में देखा, जो इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ, वो पिछले ऑलिम्पिक में मेरे देख के वीर, बेटे, बेटियों ने करके दिखाया, मेडल की ऐसी जड़ी लगा दी, कि पिराद बेश के उटा, एक स्वर से देख में बोल उटा, खेल के मैदान में बारत का उदय हो गया है, भाई और भैनों, आज हम देख रहे हैं कि उत्तरपदेश, उत्तराखन के अनेग, छोटे छोटे गावों, कस्बों से, सामान्य परिवारों से, बेटे बेटिया, बारत का प्रतिदित्व कर रहे हैं, ऐसे खेलों में भी, हमारी बेटे बेटियां आगे आ रही हैं, जिन में पहले, संसादन संपन परिवार के, युवाही हिस्सा ले पाते से, इसी छेतर के अनेग खिलाडियों ने, आलेम्पिक्स और परालेम्पिक्स में, देश का प्रतिदी त्व किया है, सरकार, गाउं गाउं में, जो आज उनी स्पॉर्ट इंस्प्रासेक्टर निर्मार कर रही हैं, उसका ही ये परणाम है, पहले, बहतर स्टेडियम, सिर्फ बड़े शहरों में इमें उपलब्द थे, आज गाउं के पास ही खिलाडियों के, ये सुविदा दी जा रही है, साथियों, हम जब भी एक नई कार्य संस्कृति को बढ़ाने का प्रयास करते हैं, तो इसके लिए तीन तीजे जरुदी होती है, सानिद्य, सोच और संसादन, खेलों से हमारा सानिद्य सद्यों पुराना रहा है, लेकिन खेल की संस्कृति पैदा करने के लिए, खेलों से हमारे पुराने सम्मन से ही काम नहीं चलेगा, हमें इसके लिए एक नई सोच भी चाहिए, देश में खेलों के लिए जरूरी है कि हमारे युवाओं में खेलों को लेकर विश्वास पैदा हो, खेल को अपना प्रफेशन बनाने का होचला बड़े, और यही मेरा संकल्ब भी है, और यह मेरा सपना भी है, मैं चाहता हूँ कि जिस तरह दूसरे प्रफेशन बने से ही, हमारे युवाओं स्पोर्ट को भी देखें, हमें ये भी समझना होगा कि जो कोई स्पोर्ट में जाएगा, वो वर्ल नमबर वन बनेगा, ये जरूरी नहीं है, अरे देश में जब स्पोर्ट इकोसिस्टिम तयार होता है, तो स्पोर्ट मेनेजमेंट से लेकर, स्पोर्ट राइटिंग और स्पोर्ट साइकोलोजी तक, स्पोर्ट से जुड़ी कितनी ही संभावनाय खड़ी हो जाती है, दीरे दीरे समाज में ये विश्वास पैड़ा होता है, कि युवाओं को स्पोर्ट की तरफ जाना एक सही निर्णे है, इस तरह का इकोसिस्टिम तयार करने के लिए जरूरत होती है, संसादनों की, जब हम जरूरी संसादन, जरूरी इंफ्रस्टेक्टर विक्षित कर लेते हैं, तो खेल की संस्कृति मजबूत होने लगती है, अगर खेलों के लिए जरूरी संसादन होंगे, तो देश में खेलों की संस्कृति भी आकार लेगी, विस्तार लेगी, इसलिए आज इस तरह की स्पोर्च उनिवर्सिटी इतनी ही जरूरी है ये स्पोर्च उनिवर्सिटी खेल की संस्कृति के पुस्पित पलवित होने के लिए एक नर्षरी की तरह काम करती है इसलिए ही आज आज़ी के साथ दसक बात 2018 में पहली नेशनल स्पोर्च उनिवर्सिटी हमारी सरकार ने मनिपूर में स्थापित की बीते साथ सालों में देश बर में स्पोर्च एजुकेशन और स्किल्स से जुड़े अनेकों संस्तानों का उनकों आधूरिक बनाया गया है और अब आज मेजर ध्यान्चन स्पोर्ट उनिवर्सिटी स्पोर्ट में हायर एजुकेशन का एक और स्रेश्ट सांसान देश को मिला है साथियों खेल की दुनिया से जुड़ी एक और बात हमें याद रखनी है और मेरट के लोग तो इसे अच्छी तरह जानते हैं खेल से जुड़ी सर्वीज और सामान का बैस्विक बाजार लाखों करोड रुपिय का है यहां मेरट से ही अभी सो से अधिक देशों को स्पोर्ट का सामान निजियात होता है मेरट लोकल के लिए वोकल तो है ही लोकल को ग्लोबल भी बना रहा है देश भर में ऐसे अनेक स्पोर्ट क्रस्ट्रस को भी आज विक्सित किया जा रहा है मकसद यही है कि देश स्पोर्ट के सामान और उपकरणों की मैनुफेक्टिरिंग में भी आत्मा निर्वर बन सके अब जो नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू हो रही है उसमें भी खेल को प्रास्पिक्टा दी गई है स्पोर्ट को अब उसी सेड़ी में रखा गया है जैसे साइंस, कॉमर्स, मैंतेमेटिक, जोगरोपी या दूसरी पढ़ाई हो पहले खेल को एक्स्ट्रा एक्टिविटी माना जाता था लेकिन अब स्पोर्ट स्कूल में बाकाईदा एक विशय होगा उसका उतना ही महत्व होगा जितना बाकी विशयों का साथ योपी के युवाओं में तो इतनी प्रतिवा है हमारे यूपी के युवान इतने प्रतिवावान है कि आसमान भी छोटा पड़ जाए इसलिए यूपी में डबल इंजिन सरकार कई विश्व विद्यालों की सापना कर रही है गोरगपूर में महायोगी गुरु गोरगनाथ आयूश उनिवर्सिटी प्रयाग राज में डॉक्टर राजेन्द्र प्रताप्सी विश्व विद्यालों है लखनव में स्टेट इंस्टिटुट अप फरंसिक साइंसिस अलिगड में राजा महेंद्र प्रताप्सी राज्य विश्व विद्यालों है सहरनपूर में माशाकंबरी विश्व विद्यालों है और यहां मेरट में मेजर द्यान्चन पॉट उनिवर्सिटी हमारा देश साफ है हमारा युवा ना सिर्फ रोल मॉडल बने वो अपने रोल मॉडल पहचाने भी साथियों सरकारों की भूमिका अभी बावक की तरह होती है योग्यता होने पर बढ़ावा भी दे और गलती होने पर ये कहकर ना टाल दे की लड़कों से गलती हो जाती है आज योगी जी की सरकार युवाओं को रिकॉर्ड सरकारी नियुक्तियां कर रही है आई टी आई से ट्रेनिंग पाने वाले हजारों युवाओं को बड़ी कंपनियों में रोजगार दिलवाया गया है नेशनल एपरेंटिसिप योजना हो या प्रदान मंत्री कौशल विकास योजना लाखो युवाओं को इसका लाब दिया गया है अटल जी की जेंती पर यूपी सरकार ने विद्यारतियों को टैबलेट और स्मार्टफोन देने का भी अभ्यान शुरू किया है साथियों केंद्र सरकार की एक और योजना के बारे में भी यूपी के नवजवानों को जानना बहुत जरूरी है ये योजना है स्वामित्व योजना इस योजना के तहट केंद्र सरकार गावों में रहने वाले लोगों को उनकी प्रॉपर्टी के माली का नाहग से उससे जुड़े जो कागई है गरोणी देने का काम हो रहा है गरोणी मिलने पर गाओं के युवाओं को अपना काम दंदा शुरू करने के लिए बैंकों से आसानी से मदद मिल पाएगी ये गरोणी गरीब दलीत वन्चीत पीडीत पिछडे सभी समाज के हर वर को अपने घर पर अवेद कब्जे की चिंता से भी मुक्ति दिलाएगी मुझे खुसी है कि स्वामित्व योजना को योगी जी की सरकार बहुत तेजी से आगे बढ़ा रही है यूपी के 75 जिलों में 23 लाग से अधिक गरोणी दी जा चुकी है चुनाओ के बाद योगी जी की सरकार इसी अभ्यान को और तेज करेगी भागी और भेनो इस छेत्र के जादा तर्युआ ग्रामिन इलाकों में रहते हैं ग्रामिन आर्थे बबस्ता को मजबूत बनाने के लिए हमारी सरकार निरंतर काम कर रही है प्रदान मंत्री किसान सम्मा निदी के माध्यम से कल ही यूपी के लाखो किसानों के बैंक खातों में करोडों रुपिये ट्रांसफर किये गए हैं इसका बहुत बड़ा लाब इस खेत्र के छोटे किसानों को भी हो रहा है साथियों जो पहले सक्ता में थे उन्होंने आपको गन्ने का मुल्य किस्तों में तरसा तरसा कर दिया योगी जी की सरकार में जितना गन्ना किसानों को भुकतान किया गया है उतना पिछली दोनों सरकारों के दोरान किसानों को नहीं मिला था पहले की सरकारों में चीनी मिले कोडियों के भाव बेची जाती थी मुझसे ज्यादा आप जानते हैं जानते और नहीं जानते हैं चीनी मिले बेची गई के नहीं बेची गई ब्रस्ताचार हुआ कि नहीं हुआ योगी जी की सरकार में मिले बंद नहीं होती यहां तो मिलों का विस्तार होता है नहीं मिले खोली जाती है अब यूपी गन्ने से बनने वाले इथे नौल के उत्पाजन में भी तेजी से आगे बढ़ रहा है बीते साड़े चार साल में लगबग बारा हजार करोड रुपीय का इथे नौल यूपी से खरीदा गया है बारा हजार करोड रुपीय का इथे नौल सरकार, क्रिसी इंफ्रास्टर्चर और फूड प्रसेसिंग ऐसे उद्योकों को भी तेजी से विस्तार दे रही है आज ग्रामिन इंफ्रास्टर पर बंदारन की व्यवस्ता बनाने पर कोल स्टोरिज पर एक लाग करोड रुपीय खर्च किये जा रहे है बाईयो बैनों, डबल इंजिन की सरकार युवाओं के सामर्थक के साथ ही इस छेत्र के सामर्थक को भी बढ़ाने के लिए काम कर रही है मेरट का रेवडी गजग, हैंडलूम, ब्रास बैंड, आपूशान ऐसे कारोबार यहां की शान है मेरट मुझपर नगर में छोटे वर लग उद्योकों का और विस्तार हो यहां बड़े उद्योकों का मजबूत आधार बने यहां के कर्शी उत्पादों, यहां की उपज को नए बाजार मिले इसके लिए भी आज अनेक विद प्रयास किये जा रहे हैं इसलिए इस छेत्र को देश का सबसे आधुनिक और सबसे कनेक्टेड रीजन बनाने के लिए काम हो रहा है दिल्ली मेरट एक्सप्रेस वे की वज़े से दिल्ली अब एक गंटे की दुरी पर रह गई है अभी कुछ दिन पहले ही जो गंगा एक्सप्रेस वे का काम शुरू हुआ है वो भी मेरट से ही शुरू होगा ए मेरट की कनेक्टिविटी यूपी के दुसरे सहरों से और समंतों को व्यवार को आसान मनाने में काम करेगी देश का पहला रिजिनल रेपीड रेज ट्रांजिस सिस्टेम भी मेरट को राज़दानी से जोड रहा है मेरट देश का पहला ऐसा सहर होगा जहां मेट्रो और हाइस्पिड रेपीड रेड एक साथ बोड़ेगी मेरट का आईटी पार्क जो पहले की सरकार की सिर्फ गोचना बन कर रह गया था उसका भी लोकारपन हो चुका है साथ यों यही डबल बेनिफिट डबल स्पीड डबल इंजिन की सरकार की पहचान है इस पहचान को और ससक्त करना है भाईयो मेरे मेरट को और पस्ची में उत्तर प्रेश के लोग जानते हैं कि आप उधर हाथ लंबा करोगे तो लखनों में योगी जी और इज़र हाथ लंबा करोगे तो दिल्ली में मैं हूँ हूँ आपके लिए विकास की गति को और बुढाना है नए साल में हम नए जोस के साथ आगे बढ़ेंगे मेरे नवजवान साथियों आज पुरा हिंदुस्तान मेरट की ताकत दे रहा है पस्टी में उत्तर पदेश की ताकत देख रहा है नवजवानों की ताकत देख रहा है यह ताकत देश की ताकत है और इस ताकत को और बढ़ावा देने के लिए एक नए विश्वास के साथ एक बार फिर आपको मेजर ध्यानचन स्पोर्ट उनिवर्सिटी के लिए बहुत बहुत बदाई भारत माता की बारत माता की बंदे बंदे, बंदे! बंदे, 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 बंदे!